Welcome to Gyanear. दोस्तों आज हम जानेंगे यूनी एंजाइम टैबलेट के बारे में, भाई कहाँ देना, किन बीमारियों में देना, किन बीमारियों में नहीं देना, और क्या इसका डोज है, क्या इसके साइड इफेक्ट है, सब कुछ जानेंगे। सो वीडियो को देखिए, पूरा देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सो यहाँ पे हम देखते हैं दोस्तों, यूनी एंजाइम काफ़ी फेमस ब्रांड है, हर जगह मिल जाता है। सबसे अच्छी बात यह है कि हर जगह मिल जाता है, ठीक है। सस्ता, बहुत सस्ता, अड़तालीस रुपये की पंद्रह गोली मिलती है इसकी, ठीक है। सो अड़तालीस रुपये की पंद्रह गोली, अड़तालीस पचास रुपये ऐसा कुछ हो सकता है, उन्नीस बीस कीमत। तो ये टोरेंट नाम की कंपनी बहुत नामी गिरामी कंपनी वो बनाती है, ठीक है। तो ये अच्छा, इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। सो ये तो हो गई तारीफ ब्रांड की। तो यहाँ पे यूनी एंजाइम टैबलेट जो है काफ़ी पुराना ब्रांड है, हर डॉक्टर उसको लिखता ही है, ठीक है। तो वो डॉक्टर के नाम पर्चे पे है, उसके हाथ पे आ चुका है, तो लिख ही देता है। सो बात करें कि भाई ये डॉक्टर क्यों लिखता है, उससे पहले आप समझो कि इसके अंदर पाया क्या जाता है। इंग्रेडिएंट्स की बात की जाए दोस्तों, तो यहाँ पे फंगल डाइस्टेस होता है हंड्रेड मिलीग्राम, दूसरा यहाँ पे पेपेन होता है सिक्सटी मिलीग्राम, और चा, एक्टिवेटेड चारकोल होता है कितना, पिछहत्तर मिलीग्राम। अब ये तीनों को आप समझो दोस्तों, क्या होता है कि हमारे शरीर के अंदर कुछ एंजाइम्स बनते हैं। एंजाइम कब बनते हैं भाई? आपकी एंजाइम तो यहाँ मुंह से ही बनना शुरू हो जाते हैं, मुंह से ही स्टार्ट हो जाते हैं एंजाइम, खाने का डाइजेशन मुंह से ही हो जाता है। तो ये सारे के सारे एंजाइम हमारे भोजन को पचाने में हेल्प करते हैं, भाई खाना पचेगा, फूड को डाइजेस्ट करने में। तो कई बार क्या होता है, ऐसी स्थिति बन जाती है कि भाई ये एंजाइम्स वीक हो गए या बन नहीं पा रहे हैं या किसी कंडीशन की वजह से कुछ समय के लिए काम नहीं कर रहे हैं। तो उस कंडीशन में क्या होगा, आपका खाना पच नहीं पाएगा, भोजन आप करोगे, खाना पेट में पड़ा रहेगा, सड़ता रहेगा, फिर आपको क्या होगा, गैस बनेगी, पेट दुखेगा, पेट में दर्द होगा और उसके अलावा कब्ज हो जाएगी। तो ये सारी समस्याओं के लिए यूनी एंजाइम लिखा जाता है। तो बेसिकली इसके अंदर फंगल डाइस्टेट जो कि 100 मिलीग्राम डाला गया, ये क्या करता है कि भाई आपकी बॉडी में जो हार्मोन, जो एंजाइम्स वर्क नहीं कर रहे हैं, उसी तरह ही वर्क करता है, खाने को पचाने में हेल्प करता है। खाना जिसको आप कुछ भी बोल लो, रोटी सब्जी वटेवर कुछ भी, लेकिन हमारी बॉडी के लिए क्या होता है खाना, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स और मिनरल्स, विटामिन, इन्हीं रूप में जानती है बॉडी। बॉडी को कोई मतलब नहीं है आपने मटर पनीर खाया या कुछ खाया, बॉडी को चाहिए कार्बोहाइड्रेट्स। तो क्या होता है कि भाई हमारे शरीर में डेली रूटीन में हम ज़्यादातर क्या खाते हैं, कार्ब्स को लेते हैं। रोटी चावल में क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, कि यही पच नहीं पाता है। तो क्या होता है, इसके अंदर फंगल डाइस्टेस डाला गया है जो कि कार्बोहाइड्रेट्स को पचाता है, कार्बोहाइड्रेट्स को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। दूसरा इसमें पेपेन है। पेपेन क्या होता है भाई, देखो ये पपीता से लिया गया, कैरी का पपाया से लिया गया, एक्सट्रैक्ट करके एक केमिकल लिया जाता है जो कि पपीता से मिलता है। ये प्रोटीन और दूसरे किसी मिनरल्स को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। तो एक प्रकार से ये भी डाइजेस्ट ही करता है दूसरी चीज़ों को। सो पेपेन भी है इसके अंदर, दो चीज़ें मिल जाती हैं जो कि अच्छा वर्क करती हैं। तीसरा यहाँ पे दोस्तों एक्टिवेटेड चारकोल है। हम शुरू से पढ़ते आए भाई कि भाई एक्टिवेटेड चारकोल क्या करता है, पॉइजनस, मतलब कि जो पॉइजनिंग हो जाती है किसी किसी को फूड पॉइजनिंग या किसी तरह का भी कोई जहर खा लेता है, तब उसको एक्टिवेटेड चारकोल की गोलियाँ दी जाती हैं। तो इसमें जो आवरण होता है, इसकी जो लेयर होती है ब्लैक ब्लैक सी, तो वो आप ये मान के चलो कि भाई एक्टिवेटेड चारकोल होता है इसमें।
तो ये क्या करता है कि जब भी किसी व्यक्ति को ऐसा कुछ होता है बदहजमी वगैरह, तो उसकी बॉडी में कुछ टॉक्सिन्स भी बनने लगते हैं। जब खाना सड़ता है तो टॉक्सिन्स बनने लगते हैं और वो टॉक्सिन्स ब्लड में पहुंच जाते हैं, तो फिर आदमी को तरह तरह की दिक्कतें आती हैं, वीकनेस वगैरह हो जाती है। तो ये इसके अंदर प्लस में क्या मिल रहा है, एक्टिवेटेड चारकोल। तो ये उन टॉक्सिन्स को निकाल के फेंक देता है बाहर, मतलब फीकस के माध्यम से, तो टॉक्सिन्स को भी दूर कर देता है। तो इस तरह से ये तीनों चीज़ें जो हैं इसके अंदर, फंगल डाइटिस, पेप्सिन और एक्टिवेटेड चारकोल, तीनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है, इसलिए ये बहुत अच्छा रिजल्ट देता है, हंड्रेड परसेंट इसके रिजल्ट मिल जाते हैं। सो अब बात कर लें फटाफट कि भाई ये यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं। जाहिर सी बात है, पेट में भारीपन लग रहा है, आप यूनियन एंजाइम ले सकते हो, गैस बन रही है, कब्ज हो रही है, खाना पच नहीं रहा, पेट साफ नहीं हो रहा, लेटरिन जा रहा है, लेटरिन उतर नहीं रही है, तब डॉक्टर ये लिख देगा। कई बार ऑपरेशंस वगैरह हो जाते हैं, जो पोस्ट सर्जिकल कंडीशंस रहती है, मतलब कि ऑपरेशन हो ऑपरेशन हो गया, आप खाना खा रहा है आदमी, खाना पच नहीं रहा, तब सर्जरी के बाद लिखा जा सकता है। कई बीमार, बड़ी बड़ी बीमारियां चलती हैं आदमी की, तो उन बीमारियों से रिकवरी के बाद भी लिखा जाता है, क्योंकि तब इतना डाइजेशन सिस्टम वर्क नहीं करता। तो उन कंडीशंस में कई बार आप शादी ब्याह में फंस जाते हैं, शादी विवाह वगैरह होते हैं, उनमें फंस जाते हैं, तो उल्टा सीधा खा ही लेता है आदमी, तब उस कंडीशन में भी आदमी को लिखा जाता है ये कंडीशन, ये टैबलेट। तो यही है दोस्तों कि ये ओटीसी ब्रांड एक प्रकार से आ, मतलब हर जगह मिल जाता है, इसमें इतना ज़्यादा डॉक्टर के पर्चे की ज़रूरत पड़ती नहीं है, बट फिर भी बिना डॉक्टर की दवाई नहीं लेना चाहिए। एक्चुअल में क्या होता है दोस्तों, इसका कुछ ड्रग इंट्रैक्शन होता है, वो आप समझ लो। क्या होता है कि थियोफाइलिन नाम की एक ड्रग आती है, डेरीफाइलिन के अंदर होता है, जो कि अस्थमा वाले मरीज ज़्यादातर लेते हैं, तो उस दवा के साथ में इसको कभी नहीं लेना चाहिए। थियोफाइलिन के साथ में अगर आप सोचते हैं यूनियन एंजाइम ले लें, तो वो उसके साथ ड्रग इंटरेक्ट करेगा, आपको कुछ तीसरा साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है। तो थियोफाइलिन याद रखो। उसके अलावा बात की जाए भाई इसके कुछ कॉन्ट्राइंडिकेशंस की, भाई किसको नहीं देना। देखो भाई ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स, प्रेगनेंसी, इनमें क्या है, चाहो तो दिया जा सकता है, वो डिपेंड करता है क्या कंडीशन है। बाकी जो गायनेकोलॉजिस्ट होता है दूसरी किसी चीज़ से आराम लगाने की कोशिश करता है। अल्कोहल के साथ में नहीं लेना, शराब अगर कोई व्यक्ति पी रहा है उसको नहीं देना, ठीक है। और किसी को अगर एलर्जी है एंजाइम के प्रति, एंजाइम जो सप्लीमेंट्स होते हैं उनके प्रति, तो उसको नहीं देना। किसी को अगर हाई बीपी की प्रॉब्लम है, ब्लड डिसऑर्डर है, आ, मतलब उसको ब्लड रुकता नहीं है चोट लगने पे, या जो प्लेटलेट्स काउंट कम है, तब उन लोगों को नहीं देना चाहिए। अब बात की जाए इसके डोजेस की, तो डोज इसका यही दोस्तों, एक गोली सुबह शाम, सिंपल है, क्लियर कट, एक गोली सुबह शाम पानी के साथ खाने के बाद, तो चार पाँच दिन लेना है, ठीक है। तो अब यहाँ पे एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा, कई लोग इसको बहुत लंबे लंबे समय तक लेते हैं, पंद्रह पंद्रह दिन, महीना महीना भर लेते हैं, जो कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि ठीक है भाई हमें तो मज़ा आ रहा है, हमारी डाइट भी बढ़ गई है, क्योंकि भाई देखो डाइजेशन अच्छा होता है तो उनकी डाइट बढ़ जाती है, तो वो इस पर डिपेंड हो जाते हैं। डिपेंड नहीं होना, आपकी बॉडी नेचुरल एंजाइम बना रही है, लेकिन आप बाहर से एंजाइम लेके आपकी बॉडी को काम ही नहीं करने दोगे तो आपकी बॉडी की जो बनाने की क्षमता है एंजाइम, तो वो भी ख़त्म हो जाएगी, फिर आपको और दिक्कत आएगी। तो ये तभी लिया जाता है जब बहुत दिक्कत हो, चार पाँच दिन के लिए लिया जाता है, ज़्यादा लंबे समय तक नहीं लिया जाता, ठीक है। बॉडी को रिकवर में लाने के लिए बॉडी रेगुलेट हो जाए।
सो यहाँ पे कुछ ब्रांड्स आते हैं, ब्रांड्स भी पूछते हैं आप लोग कि भाई ब्रांड कौन कौन से, देखो भाई इसके अलावा आप मेरीजाइम ले सकते हो, मेरीजाइम भी आता है, और उसके अलावा एरिस्टोजाइम, बहुत तरह तरह के आते हैं, तो आप सर्च करोगे तो आपको मिल जाएंगे। तो बेसिकली ये एंजाइम है, ठीक है, तो अच्छा है, आप चाहो तो ले सकते हो और ऐसा कोई इसका साइड इफेक्ट नहीं है। बट साइड इफेक्ट ये हो सकता है कि डिप्रेशन हो सकता है, व्यक्ति क्या है कि भाई डिप्रेशन हो सकता है, इसके अलावा कोई भी नहीं है। एब्डोमिनल पेन हो सकता है, अगर आप ज़्यादा ले लोगे इसको, आप दो तीन टैबलेट खा लोगे, अगर ओवरडोज ले लोगे तो है कि भाई पेट वगैरह दुखने लगे, पेट में दर्द हो सकता है। सो ये होता है दोस्तों Unienzyme tablet. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक करें, नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सो मैं मिलता हूँ अगले video में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।